हेलो फ्रेंड वेल्कम टू मैं चैनल फ्रेंड आज हम क्यूट से बेवी के लिए क्यूट सा बूट बनाएंगे चोटा सा तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं इसको यह मैंने 33 फंदों से स्टार्ट करा है यह देखिए फ्रेंड इसपे मैंने 33 फंदे डाल रखे हैं और इसको एक दो तीन छेज लाई हैं अब हम उल्टी साइड पे हैं तो देखिए अब हम क्या करेंगे एक फंदा हमने उतारा दागा अगे करा दो फंदे सीधे बनाए एक उतारा दो सीधे बनाए एक उतारा दो सीधे बनाए इस तरह से हम 16 फंदे बनाएंगे देखिए तीन चार पांच चे साथा नौ दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा औरे सोला बीज में एक फंदा सीधे बनाएंगे फिर एक उतारेंगे दो सी एक उतारेंगे दो बनाएंगे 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 और लास्ट वाला भी हम सीधाय बना देगे अब उल्टी स्लाइप देखिए फ्रेंड इस सीधी मेर्ट नहीं कि ढुषे करेंगे करें दो फंद हमलटे बनाएंगे नागा पीछे करींगे फंद उता करेंगे दो वहान रहेंगे दौ पेच्छे करेंगे ओन। design करेंगे डू यह दो उटे बनाएंगे गे। वतारेंगे दागा पेच्छे करेंगे अब इस वाले फंदे पे फ्रैंड हम देखिए अब क्या करेंगे इस पर बीच में हमने सेंटर में एक फंदा सीधा बनाये था इसके दोनों तरफ जाली बनाएंगे इस तरह से फिर दो फंदे उल्टे बनाएं एक उतारा दो उल्टे बनाएं एक उतारा दो उल्टे बनाएं एक उतारा दो दो श्लाइयों का डिजाइन है दो दो श्लाइयों में कम्प्लीट हो जाता है अब देखिए इस वाले कलर से अब हमने यह पूरी श्लाइय उल्टी इसी तरह से बना देने हैं इस तरह से कि सभी फंदों को उल्टा बना देंगे सीधी साइड पर बताऊंगे मैं आगे फंदे किस तरह से बढ़ाने हमने देखिए उल्टी स्लाइब बनाने के बाद हम सीधी साइड पर आगे तो इस लाइब हम उल्टी ही बनाएंगे सारी तरह से सीधी साइड को उल्टी बना दे इस एक फंदे पर हमने हर सीधी स्लाइब पर जाली बनाने अब धागा करेंगे सभी फंदों को उल्टा बना देंगे इसके बाद फिर एक बार फिर मैं आपको डिजाइन डालना बता दोंगी अब इसके बाद हम बाइट कलर से डालेंगे तो जीस तरह से हमने पहले डाला था वही डिजाइन हम फे यहां फस में ठालेंगे एक फंद़ उतारेंगे दो भाइट बनाये मेंगे देखिए अब हम फिर आगे उल्टी स्लाई पे तो ये फंद हमने उतार दिया दो फंदे हम वाइट के बनाएंगे एक उतारेंगे दो वाइट के बनाएंगे एक उतारेंगे इन 16 फंदों को हम इसी तरह से बनाएंगे और फिर आगे जो हमारे फंदे बढ़ रहे हैं उनको हम सीधा सीधा बनाएंगे देखिए लास्ट वाला है अब आगे वाले एक दो तीन चार पांच फंदे होगे हमारे उतारा हुआ पंद है उसको उतारेंगे और आगे सभी को वा वाइट एक उतारेंगे दो वाइट एक उतारेंगे दो वाइट एक उतारेंगे अब हम सीधी साइड पे आगे तो सीधी साइड पे फिर से हम ऐसे करेंगे वाइट वाले उल्टे बनाएंगे नागा पीछे करेंगे एक उतारेंगे दो वाइट बनाएंगे यह उतारेंगे, दो बाइट बनाएंगे, 16 फंदों पर इची तरह से हम डिजाइन बनाएंगे, इसको उतारेंगे, अब देखिए, एक सीधा बनाया, एक जाली बनाया, फिर जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाया, फिर जाली बनाएंगे, दो फंदे बाइट के बनाए अब इसको उतारेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे अब इसके बाद दो स्लाइए हमने दूसरे कलर से उल्टी उल्टी ही लगाने हैं हर एक सीधी स्लाइप फ्रेंड हम फंदे बढ़ाएंगे और उल्टी स्लाइप लेन बनाएंगे यह देखिए इस तरह से एक दो ती चार पांच बार हम बाइट कला से डिजाइन डालेंगे और यह हमारे फिफ्टी बन फंद हो जाएंगे तो फिफ्टी बन फंद हो तो हम इसी तरह से बढ़ाएंगे फिर आगे बताऊंगे मैं आप तो प्रेंडे देखिए यहां तक मैंने बना लिए यह अब इसके बाद हम इस तरह से उल्टा उल्टा बनाएंगे दस लाइँ रिखिए एक तो तीन चार पांच इदस लाइँ उल्टी उल्टी बनाएंगे फिर इसको बंद करेंगे त्रहसे इसलिक तॉनों दरब से इसी तरह से बनाएंगे उल्टा-उल्टा बाइट कलर यहां से पाट देंगे इस तरह से उल्टा-उल्टा बनाते हुए एक अपने दसलाइयां कम्प्लेट करेंगे कि देखिए यहां तक मैंने बना लिया है अब उल्टी साइड हम बार की साइड करेंगे और सीधी अंदर की साइड इस तरह से पकड़ेंगे इसको अब 25 फंदे के लिए और एक एक बनाएंगे पिछा वला के ऊपर से उपर से उतारेंगे और लास्त अब किसी तरह से इसको बन और करेंगे इसके बाद मैं आपको सिलना बताऊंगी उसको किस तरह से सिलना है इस तरह से आप इसको बंद कर लेजिए सभी को पीछे तक 25 फंदों को तो यह मैं बंद कर लेते हूं फिर आगे सिलना बताऊंगी किस तरह से सिलेंगे मैं इसको प्रेंड देखिए यहां से मैंने बंद के लिए यहां से सिलेंगे में इसको नीचे तक एक फंदा इधर से लेंगे और एक इधर से झाली झालोंजगे से लेंगे जीचल का इधर में अेखर से झाला हम उता है यहां से विए यहां से लो使के बाता है बख्रूब दो फिर को प्राप भी अब देखें इसको सीधा करेंगे हम अब देखें इस तरह से बनके आई है बहुत ही संदर लगते है बेबी बूटी यह वाला डिजाइन इस साइड आए और आगे वी शेप में डिजाइन आए तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को थेंक यू